अंश जाएगा स्कूल, उसके लंच की तैयारी कर रही हूँ और अभी मैं मंदिर से आई हूँ तो फटाफट से उसका लंच बना देती हूँ। कुछ सब्ज़ी वगैरह नहीं बनाई है, वैसे तो सब्ज़ी पराठा या रोटी भी दे देती हूँ क्योंकि बड़े बच्चे हो जाते हैं तो सब तरह का लंच ले जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने आलू ग्रेट किया है, मैं बनाने वाली हूँ बेसन का चीला जिसमें मैं आलू ऐड करूँगी, जैसे वेजिटेबल वाला चीला बनता है सेम उसी तरीके से। तो ये मैंने आलू ग्रेट कर लिया है और बस इसमें डालेंगे बेसन, कुछ मसाले। आलू का चीला बच्चों को बहुत टेस्टी लगता है। जो श्रेय है तो वो तो बिल्कुल भी शिमला मिर्च का चीला पसंद नहीं करता, जैसे शिमला मिर्च वगैरह डाल देते हैं ना चीले में तो वो नहीं पसंद करता है। ये दोनों बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है टेस्ट के हिसाब से, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा डाला है मैंने खटास के लिए अमचूर। थोड़ा सा फ्लेवर अच्छा आ जाता है, आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने अमचूर पाउडर डाला है और हल्का सा डाल दिया है गरम मसाला। गरम मसाला नहीं तो आप जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हल्का सा पानी डाल के इसका घोल तैयार कर लिया है और पानी बहुत ही थोड़ा सा जाएगा क्योंकि इसमें आलू है, आलू में भी इसका जो है काफ़ी मॉइस्चर था। तो ये देखिए यहाँ पे ये हो गया है तैयार और तवा मैंने रख लिया है। इसके ऊपर मैं हल्का सा घी लगा रही हूँ, घी के साथ ही बनाऊँगी। वैसे तो ऑयल के साथ भी बन जाते हैं, लेकिन बस घी रखा हुआ है तो हल्का सा ही लगेगा, बहुत ज़्यादा इस पर नहीं लगेगा। और मैं क्या कर रही हूँ, बड़ा चीला ना बना के छोटे-छोटे बनाने वाली हूँ, जिससे कि मेरा काम जल्दी हो जाएगा और अंश को हल्का सा मैं यहाँ पे खाने को भी दे दूँ, क्योंकि फिर उसको लेट हो जाएगा, तैयार बैठ जाता है जब तक मैं आती हूँ तैयार होके पूरा रेडी। और यहाँ पे एक मुझे लग रहा था कि गोल नहीं आएगा तो मैंने इस तरह से लंबा कर दिया है, इसको मैं यहाँ पे खाने को दे दूँगी। और बस इनको यहाँ पे जैसे ही लगे कि हाँ हल्का सा हो गए हैं, अभी नहीं हुए थे, मैंने ये जल्दी पलट दिए हैं क्योंकि थोड़ा सा मुझे जल्दी लगी हुई है, लेकिन कोई बात नहीं है, पलटे गए हैं। तो ये देखिए ये तो हल्का सा गोल्डन सा हो गया था, लेकिन थोड़ा सा और हो जाते तब इनको पलटना है। हल्का सा मैं इनके ऊपर घी डाल रही हूँ जिससे कि खुशबू भी अच्छी आएगी और थोड़ा सा अच्छे से सिक भी जाएंगे। तो ये आलू के चीले ना बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसमें हरा धनिया, हरी मिर्च डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है क्योंकि हरा धनिया घर में है नहीं और हरी मिर्ची मैंने डाली नहीं है। बच्चों के मुंह में आ जाती है तो फिर ज़्यादा तीखा हो जाता है। तो ये देखिए ये सिक गया है, तो इसको मैं दे देती हूँ अंश को खाने के लिए। थोड़ा सा सुबह दूध दूध भी अच्छा नहीं रहता है क्योंकि फिर भूख जल्दी लगती है। दूध बादाम तो उसने ले लिए हैं, लेकिन हल्का सा थोड़ा सा खा लेगा। इस बार मैंने तीन डालने की यहाँ पे कोशिश करी है क्योंकि छोटे छोटे बना रही हूँ। आप चीले बोल सकते हैं या फिर पैन केक जैसे ये लग रहे हैं देखने में तो, लेकिन ये चीले हैं, फ्लेवर इसमें चीले का है। बस थोड़े छोटे बना रही हूँ। तो ये देखिए तीन मैंने इस बार डाल दिए हैं और बस हल्का हल्का इसको फैला देना। बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा थिन भी नहीं रखना है, मतलब इतना भी नहीं कि बेसन अलग से बह जाए तो वो अच्छे नहीं बनते हैं। और पतला पतला मैंने इसको फैला लिया, ये भी नहीं कि बहुत ज़्यादा मोटा है। तो ये ब्रेकफास्ट सबके लिए भी आप बना सकते हैं, बहुत टेस्टी बनता है। बस हरा धनिया अगर आपको पसंद है वो आप इसमें ऐड कर लें, हरी मिर्ची कर लें। बाकी सब्ज़ी तो खैर इसमें कोई भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाली क्योंकि बच्चों को पसंद नहीं है। अंश तो खा लेता है शिमला मिर्च का भी, लेकिन श्रेय बिल्कुल नहीं खाता है। तो ये देखिए बड़े ही प्यारे प्यारे गोल्डन कलर के चीले हमारे सिक्के रेडी हो गए हैं। इनके इस अब थोड़ा सा ठंडा करके ना इनको इसका लंच में पैक कर दूंगी और इसमें देने वाली हूँ इसके साथ हल्का सा सॉस या केचप, जो भी बच्चे खाते हो या जो भी आपके पास हो। ये अपने आप में बहुत ही टेस्टी बच्चों का लंच तैयार हो जाता है। आप कोई भी फ्रूट या कुछ भी साथ में दे सकते हैं, लेकिन अंश फ्रूट नहीं लेके जाता। कल मैंने उसको एप्पल दिया था तो वापस लेके आया था। बड़े बच्चे हो जाते हैं ना तो उतना ज़्यादा नहीं करते हैं कि बस फटाफट से एक चीज़ खाई और हो गया। तो देखिए ये मैंने बटर पेपर पे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है।
<laughs> ये क्या हो रहा? ये क्या हो रहा? लंच बाहर आया?
सफाई चल रही।
सफाई पहले कर रख रहे हैं बेटा।
नहीं वो देखिए कुछ गिर रहा था। चलो भैया सूप है
चलो ब्यूटीफुल मौसम है, बादल बादल, ठंडा ठंडा।
आज तो बाहर कहीं सूप है इधर दो
आराम से। हेलो एवरीवन, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब बिल्कुल बढ़िया होंगे, एकदम मस्त होंगे, क्योंकि मौसम हो रहा है बादल वाला, ठंडा ठंडा, और सुबह का है टाइम। आज जा चुका है स्कूल और मेरी हो गई है उसके बाद पूजा। उससे पहले मैं मंदिर गई थी, तो मंदिर से आने के बाद फिर उसका मैं लंच तैयार करती हूँ और उसके बाद फिर मेरी घर की पूजा होती है। तो ये मेरा सुबह का रूटीन डेली का हो रहा है आजकल, भागा दौड़ी भागा दौड़ी, जल्दी जल्दी उठ के फिर थोड़ा बहुत झाड़ू वाड़ू निकाल के, नहा के, मंदिर साफ़ करके, और जब मैं जाती हूँ मंदिर, मतलब घर का मंदिर साफ़ करके, फिर मैं जाती हूँ पूजा के लिए मंदिर, क्योंकि सावन का महीना पूरा ही मैं जा रही हूँ। और फिर मैं दौड़ दौड़ के आती हूँ घर, फिर उसका लंच और फिर करती हूँ अपने घर के मंदिर में पूजा, कान्हा जी को स्नान वगैरह। और अभी तक मैंने कुछ खाया पिया नहीं है और टाइम हो रहा है पौने आठ, लेट ही हो रहा है। चाय बन चुकी है, बस अब चाय पियेंगे, ये पूजा कर रहे हैं। इसके बाद जल्दी जल्दी बनाना है सबके लिए ब्रेकफास्ट प्लस लंच। तो सोया बड़ी की शायद मैं सब्जी बनाने वाली हूँ, वो भिगा देती हूँ, जब तक चाय पियेंगी इतने वो भीग जाएंगी, गर्म पानी में ना जल्दी भीग जाती हैं। और फिर बनाएंगे उसकी सब्जी। भिंडी रखी है सब्जी में, बस भिंडी और लौकी रखी है शायद एक। तो भिंडी मैं नहीं बना रही हूँ, मैं आज सोया वड़ी की आलू की सब्जी बनाती हूँ जो इनको बहुत ज़्यादा पसंद है। हालांकि आलू की सब्जी बनती नहीं है, गर्मी में बहुत ही कम बनती है और मेरे हाथ दुख रहे हैं सुबह सुबह, तो आज मैं वो सब्जी बनाऊंगी। और इस तरह से मेरा सुबह का रूटीन भागा दौड़ी वाला रहता है। और अब भूख भी लग रही है और चाय का मन भी हो रहा है। पहले पीती हूँ पानी, उसके बाद चाय और उसके बाद फिर किचन फटाफट से फिर संभालना है। चलिए जी, और यहाँ पे श्रेय क्या कर रहा है? श्रेय क्या हो रहा है?
कुछ नहीं।
कुछ नहीं हो रहा, लाइट नहीं जल रही। ट्राईपोड उठा दे यहाँ से बेटा। तो अभी लाइट वगैरह नहीं जल रही है और अंश स्कूल जा ही चुका है और ये कर रहे हैं पूजा। और ये देखिए बिना लाइट के देख लीजिए, दिख रहा है,
और नीचे नीचे
दिख, दिख गया।
दिख गया।
ये देखो ये बैठा है शैतान, एक शैतान का है, तो लाइट मैंने जलाई नहीं है। ये बैठा बड़ा शांति से, शांति से बैठा है सोना। तो इनका भी काम, बहुत सारा काम मिलता है इनका भी सुबह सुबह। चलिए जी फ़ोन रखते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे सोया चंक्स मैंने भिगा दिए हैं गर्म पानी में, ये फूल जाएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगता गर्म पानी में। और इधर बन गई है बहुत टेस्टी वाली चाय, ये देखिए चाय भी रेडी है, ये फूल जाएंगे, फिर मैं जो है सब्जी बनाऊंगी, लेकिन उससे पहले छान लेती हूँ चाय। चलिए जी मिलती हूँ आपसे फिर किचन में ही।
टमाटर वगैरह मैंने तैयार कर लिए हैं सब। अब फटाफट से सब्ज़ी छोंक देते हैं। तो कुकर में सरसों का तेल अच्छे से गर्म करके ना हल्का सा ठंडा कर लिया है, जीरा हींग डाल दिया है और फिर इसमें डालूँगी मैं प्याज। लहसुन अभी नहीं यूज़ कर रहे हैं, लहसुन घर में है ही नहीं, नहीं तो लहसुन भी डाल सकते हैं, अदरक भी डाल सकते हैं। तो मैं बस प्याज ही ऐड कर रही हूँ, प्याज के साथ ही बनाऊँगी। और बस प्याज भी मैंने हाथ से ही रफली चॉप करी है, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करी है। तो यहाँ पे प्याज हमारी भुन चुकी है, गोल्डन सा कलर, बहुत ही प्यारा सा ब्राउन सा कलर आ गया है। अब इसमें सूखे मसाले, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, तो ये सब ऐड करूँगी। और फिर इसमें जो है अच्छे से मिक्स करने के बाद टमाटर, हरी मिर्च का जो पेस्ट बना के रखा था वो ऐड कर दूँगी। तो इसको भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। नमक डाल दूँगी टेस्ट के हिसाब से। और अभी जो है इसको थोड़ा सा छोड़ दूँगी मैं पकने के लिए, जिससे कि मसाला अच्छे से पक जाए टमाटर। और जब तक आलू वगैरह अपने तैयार कर लेती हूँ कट करके, तो ये देखिए सोया चंक्स जो हमारे हैं अच्छे से फूल गए हैं और काफ़ी पानी इनके अंदर चला जाता है। देखिए कितने सॉफ्ट हो गए हैं। इनको ना मैंने अच्छे से गर्म पानी में भिगाया था, बॉयल नहीं किया था। बस ये है कि मैंने साथ साथ ठंडा पानी डाला और फिर इसको गैस जला के उस पर रख दिया। जैसे ही पानी अच्छे से गर्म हो गया फिर मैंने गैस बंद कर दी थी। और आधा घंटा हुआ होगा, बड़ी मुश्किल से हुआ भी नहीं होगा इतना तो। यहाँ पे जो है मसाला हमारा भुन चुका है। यहाँ पे मैंने दो इंग्रेडिएंट्स इसमें और ऐड करे हैं, जो कि है कसूरी मेथी और किचन किंग मसाला। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी थी आज। आ, जो कसूरी मेथी का फ्लेवर है ना, बहुत ही गजब का आता है। आप सिंपल आलू टमाटर की सब्ज़ी में भी डाल सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे अच्छे से इनको मैंने कर दिया है मिक्स और एक मिनट के लिए इनको मैं भून लेती हूँ मसाले के साथ, जिससे कि मसाले का फ्लेवर अंदर तक अच्छे से इनमें आ जाए। और बस फिर पानी और आलू मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आप चाहे तो इस सब्ज़ी को ऐसे भी खा सकते हैं, जिनको सोया चंक्स पसंद है तो उनके लिए सब्ज़ी परफेक्ट है। बस नमक इसमें थोड़ा ज़्यादा हो गया है क्योंकि मैंने सब्ज़ी के हिसाब से डाला है। अगर आपको इसी तरह से ये सोया चंक्स की बनानी है तो आप नमक कम डाल लें, बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बनती है। तो यहाँ मैं लिक्विड बना रही हूँ, तो मैंने आलू और पानी इसमें ऐड कर दिया है। अब इसकी लिड लगा के छोड़ दूँगी, तीन तीन लगभग इसमें सीटी आएंगी तो सब्ज़ी हमारी तैयार हो जाएगी। जब तक अपना आटा वाटा मैं तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए अभी जो आलू हैं वो अलग-अलग हैं, लेकिन इनको हल्का सा मैं तोड़ दूँगी। या तो आप मैसर से कर लें या फिर ऐसे ही। ये देखिए मेरा मैसर ये काम करता है, तो इससे मैं फटाफट से आलू तोड़ देती हूँ। और ये मेरे बड़े ही क्विक से जो है रास्ते होते हैं काम करने के। ये देखिए एक मिनट में हो जाता है। लौकी वगैरह भी मुझे पीटनी होती है ना, क्योंकि लौकी भी हम पीट छेद के बनाते हैं, तो वो भी इसी से कर लेती हूँ।
ये देखिए जी, यहाँ पे सब्ज़ी हमारी रेडी हो गई थी, फुलके मैंने सेक दिए हैं और यहाँ पे इनका लंच मैं पैक कर रही हूँ। तो आज ये इनकी फेवरेट सब्ज़ी है, बस यही जाएगी। कभी मैं दो सब्ज़ी भी दे देती हूँ और कभी ऐसे ही एक सब्ज़ी दही। ये इनका सिंपल सा लंच होता है क्योंकि ज़्यादा कुछ दही में मसाला, रायता ये ज़्यादा नहीं खाते हैं, इनको ज़्यादा फीकी दही पसंद है। तो बस आज फीकी दही जाएगी, ना बूंदी डाली ना खीरा डाला और फिर इसमें साथ में जाएगा फ्रूट जो कि हमेशा इनका जाता है। ये हो गया है इनका लंच पैक। तीन मैंने फुलके रखे हैं और ये छोटे छोटे एप्पल है इस बार, तो दो मैंने एप्पल रख दिए हैं और बस इनका लंच तैयार। अब ये जा रहे हैं ऑफिस, रे जा रहा है पापा को छोड़ने। ये ऑफिस जा चुके हैं और मैं फिर से आ गई हूँ किचन में फुलके सेकने के लिए, क्योंकि जो बची हुई रोटी है मेरी वो सबके लिए मैं अब सेकूँगी। और ऐसे ही मेरा डेली होता है, पहले इनके लिए होता है क्योंकि पापा की पहले पूजा नहीं होती है तो पापा पूजा वगैरह करते हैं इस टाइम तक और फ्री होके फिर जो है ब्रेकफास्ट करते हैं। और ब्रेकफास्ट हमारा सिंपल रोटी सब्जी होता है, ऐसा नहीं है कि कुछ स्पेशल होता है अलग से। कभी की तो कहती नहीं हूँ, नहीं तो यही होता है। और बस इस टाइम थोड़ा हैवी ब्रेकफास्ट होता है, फिर लंच हमारा हल्का होता है और वो भी बहुत लेट होता है, ऐसा नहीं कि फ़िक्स टाइम पे होता है। तो यहाँ पे मैं फटाफट से जो है रोटियाँ सेक लेती हूँ और इधर बर्तन वगैरह आपको दिखाई दे रहे होंगे, तो चाय पत्ती का डिब्बा खाली हो गया है तो वो मैंने रख दिया है साफ़ करने के लिए। चाय पत्ती हो गई है ख़त्म, तो मैंने क्यों ना इसको साफ़ किया जाए और उसके बाद भरूँगी इसमें फिर से। ऐसे ही चीनी का जो भी डिब्बा खाली होता रहता है उसको मैं साथ साथ साफ़ करती रहती हूँ, उससे किचन का काम इजी रहता है। और एकदम जो हमारे जार वगैरह हैं, कंटेनर हैं, जो भी आप बोलते हैं, तो वो एकदम साफ़ रहते हैं, क्लीन रहते हैं। और यहाँ पे आ गई हूँ मैं फिर से रूम में, क्योंकि किचन अभी मेरी ऐसी पड़ी हुई है, लेकिन पहले मैं रूम से ही शुरू करती हूँ। और ज़्यादा आज काम नहीं है डस्टिंग वगैरह का, बहुत थोड़ा मैं करने वाली हूँ। बस इस रूम में ही हल्की सी डस्टिंग करूँगी, ड्राइंग रूम में आज कुछ नहीं करूँगी, दूसरे रूम में कुछ नहीं करूँगी, क्योंकि झाड़ू पोछा बस यही रहेगा, डस्टिंग नहीं करूँगी। और वैसे भी डेली मैं नहीं कर रही हूँ आजकल पूरे घर में, क्योंकि बारिश का मौसम चल रहा है ना, तो धूल मिट्टी इतनी ज़्यादा आती नहीं है। इस रूम में थोड़ी ये सामने का हो गया बिल्कुल, तो इसमें थोड़ा सा दिखने लगती है। और बेड वेड सही करना होता है तो मैंने चलिए थोड़ा सा जो है कपड़ा इसमें लगा देती हूँ, क्योंकि फिर मुझे आज जाना है बाहर, जल्दी जल्दी से काम ख़त्म करूँगी किचन का। और ब्रेकफास्ट वगैरह मेरा होता नहीं है क्योंकि आ, मेरे चल रहे हैं फर्स्ट, तो इसलिए फटाफट से काम हो जाता है। तो साथ साथ मैं लग गई थी इसको करने में और अब चलती हूँ किचन में।
ये दुपट्टा अभी मैंने लिया था सुबह, तो इसको मैं रख देती हूँ क्योंकि अब दुपट्टे का काम नहीं है। पापा का ब्रेकफास्ट वगैरह हो गया है तो पापा तो अब अपने रूम में रहेंगे या फिर बाहर जाएंगे, तो इधर नहीं आएंगे।
हाँ जी, सारा काम मेरा हो चुका है और घर बिल्कुल एकदम क्लीन होके अब मैं रेडी हो गई हूँ। चेंज वेंज मैंने नहीं किया क्योंकि मैं जाऊँगी ऐसे ही। बार बार बारिश से का मौसम हो रहा है। किचन वगैरह सब क्लीन है अच्छे से। दूध वाले भैया अभी नहीं आए हैं तो दूध नहीं आया है। और बर्तन देखिए कहाँ तक कितने बर्तन थे, आज बहुत सारे बर्तन थे। तो इतने मुझे काम है, अब देखती हूँ कैसे करना है कैसे नहीं। काम मैंने रिकॉर्ड नहीं किया, मशीन लगी हुई है बाहर, लेकिन कपड़े सुखाऊंगी नहीं, धुलने ही वाले हैं लेकिन नहीं सुखाऊंगी क्योंकि हम आएंगे करीब डेढ़ दो, दो भी बज सकते हैं इस टाइम आएंगे घर, मैं और श्रेय, क्योंकि बाहर जाना है, नहीं तो श्रेय तो घर ही रहता है, पर वही मुझे लेके जाएगा। अंश गया है स्कूल, तो इसलिए तो बस दो बजे आने के बाद तभी कपड़े सुखाऊंगी, कहीं बीच में बारिश वारिश ना आ जाए। तो मशीन लगा रखी है, सारा काम हो ही गया था अच्छे से, पोछा वोछा सब क्लीन है। और टाइम हो रहा है ग्यारह, ग्यारह बज रहे हैं, लेकिन दूध वाले भैया आज नहीं आए। तो अब देखती हूँ क्या करती हूँ।
और ये देखिए मैंने वीडियो का एंड नहीं किया आने के बाद, तो फिर ये क्लिप रखी हुई थी मेरे पास तीज से पहले दिन की। और ये मैं एक दो सामान लाई थी। ये टब है जिससे कपड़े निकालते हैं, वो मैं परात से काम चला रही थी ना, तो ये लेके आई थी मैं शाम को, और फिर वो मैं वीडियो में लगाना ही भूल गई। और ये है मेरी मंदिर की बास्केट जिसमें मैं जो अपनी पूजा का सामान लेके जाती हूँ, वो ओपन वाली थी तो कुछ छोटी भी थी, तो ये बड़े वाली मैं ले आई हूँ। देखिए इस तरह से green colour, parrot green colour है। और ये रैबिट के दो छोटे-छोटे दो बाउल हैं जो बहुत ही सुंदर लग रहे हैं, तो ये मैं लेके आई हूँ क्योंकि उनका जो खाना वाना होता है ना, तो वो इसमें रखते हैं।
और यहाँ पे मैंने जो है रियल बोला हुआ था, लेकिन उसमें काफ़ी आवाज़ आ रही थी अच्छा नहीं लग रहा था तो वो मैंने फिर यहाँ वॉइस ओवर कर दिया है। ये देखिए दोनों अलग अलग अपना खा रहे हैं और ये वही खाना होता है इनका जो अमेज़ोन से मंगवाया था, आपके साथ शायद शेयर भी किया था। तो ये बड़ा खुश होके खाते हैं इसको, बहुत ही अच्छे से मतलब ये बोलते रहते हैं एक तरीके से, बोलो तो बोल तो नहीं सकते, लेकिन ये कहते हैं कि इसमें रखो और हमें ये खाना है। अगर इनको पता है ना किस डब्बे में मैंने वो रखा हुआ है तो उसके पास चले जाते हैं। तो बस आज की वीडियो यही थी। वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो like share and comment करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलूंगी बहुत जल्द आने वाले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।